नमश्कार, आमी अच्छी पारो, एक बार फिर से आपकी पारो लेके आई है मसालेदार वॉलिवुट खबर जी हाँ, वॉलिवुट ए न्यूजर जो लो, आमी आईशी जाई अपनर काछे इससे पहले हमने DDLJ आपको बताई, इसके बाद चलते चलते की कहानी बताई, वो भी पर्दे के पीछे जेटा आपनारा जानते ना तो एक बार फिर से आपकी पारो आई है, एक और मसालेदार खबर लेके, जी सुल्मान खाने आपनरा सुल्तान देखे चें, सुल्तान कहानी में क्या था? एक रैसलर की स्ट्रेगल की कहानी, जेटा के अली अबास जफर बानी अची लोग इसमें सल्मान खान ने बहुत ही अच्छा रोल प्ले किया, एटा सक्सेस्फुल होए चें, किन्तु सक्सेस्फुल है, पीछे एक टारेक्टा कहानी आचें कि अनुष्का शर्मा फर्स चॉयस नहीं थी, कौन थी उससे पहले फर्स चॉयस इस फिल्म के लिए एटा आमी इखाने बहुशे ताको ने, ठीका चें, एटो आपना रहाशे के चें, सल्मान खाने आपजिटें के चिलो, अनुष्का शर्मा, जी हाँ, अनुष्का शर्मा, जग घुमेया, तुम सा नहीं मिला कोई, इस ग्याने में तो धमाल ही कर दिया दोनोंने, खेर, अनुष्का श अनुष्का, फिट हो गए इस रोल में, किन्तु म्रिनाल ठाकूर क्यों भार हो गई, ये भी बताती हुए आपको, शल्मान खाने जो नो एटा होए नए, जी हाँ, सल्मान खान की यहाँ पे कोई भूल नहीं थी, दरसल म्रिनाल ठाकूर और शाहित कपूर, जब अपनी फि चिलो अली अबास जफरर, किन्तु एटा होए नए, एकाने सल्मान खूल ना, यहाँ पे सल्मान की कोई गलती नहीं थी, अली अबास जफर को म्रिनाल ठाकूर पसंद थी, और फिर्स चोईस थी, लेकिन कही ना कही म्रिनाल ठाकूर उस रोल के लिए फिट नहीं बैठ रही थी, आखिर ऐसा क्या हुआ, दरसल मैं आपको यह बता दूँ कि म्रिनाल ठाकूर ने उस समय काफी घटा लिया था, और रैसलर की भूमिका के लिए ऐसे बौडी चाहिए था, जिसमें वो लगे कि वो गेम खेलती है, तो एकाने म्रिनाल ठाकूर रो भूलना, क्यों नहीं इस फिल्म के लिए म्रिनाल ठाकूर नहीं चूज की गई, और उनके बदले अनुष्का को चूज किया गया, हाला कि अलियाबास, जफर और म्रिनाल ठाकूर सल्मान खान के पनवेल वाले फार्म हाउस पे भी गए थे, किन्तु एटा होए नहीं, वो बोलते है ना, किसमत मे जितना लिखा है, उतना ही मिलेगा, ओटा ही होए चे म्रिनाल ठाकूर साथे, किन्तु आनुष्का और सल्मान खान ने सुल्तान में खूब भालो के रहे चे, और खूब भालो कोरा जोन्नों ही एटा, टू थाउजन सिक्स्टीनेर, सुपर दूपर हिट सिनवार होए चे, और इस फिल्म ने 630 करोर का बिजनेस किया था, जी, एट जोन्नों, म्रिनाल ठाकूर और सल्मान खान साथ में नजर नहीं आ पाए, तो आपको कैसी लगे स्टोरी, पिक्चर पारो की, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए